किसी मुहावरे का वाक्यम प्रयोग होने पर वाक्य बड़ा ही सुंदर व रोचक बन जाता है। और आज का हमारा मुहावरा है सूरज को दीपक दिखाना। यानी आज हम इस वीडियो के अंदर सूरज को दीपक दिखाना मुहावरे के अर्थ है और इस मुहावरे के वाक्यम प्रयोग के बारे में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि सूरज को दीपक दिखाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है। यानी इस मुहावरे का अर्थ होता है जो स्वयं प्रसिद्ध या श्रेष्ठ हो उनके विषय में कुछ कहना। दोस्तों, किसी महान या प्रसिद्ध व्यक्ति के बारे में पूरी दुनिया जानती है। अगर ऐसे प्रसिद्ध व्यक्ति के विषय में कोई कुछ बातें कहता है तो जाहिर है वह शब्द कम ही पड़ जाएंगे। तब ऐसे प्रसिद्ध व्यक्ति के बारे में कुछ ही शब्द कहने को सूरज को दीपक दिखाने के समान होगा, क्योंकि जब सूरज की इतनी तेज रोशनी के सामने एक दीपक को दिखाया जाता है तो उससे सूरज की तुलना नहीं हो सकती है। उसी तरह से महान लोगों के बारे में कुछ ही शब्द कहकर उनकी तुलना नहीं की जा सकती है। इसी तरह से इस मुहावरे का अर्थ यही होता है। यानी सूरज को दीपक दिखाना मुहावरे का अर्थ है जो स्वयं प्रसिद्ध या श्रेष्ठ हों उनके विषय में कुछ कहना होता है। और जहाँ पर जो स्वयं प्रसिद्ध या श्रेष्ठ हो उनके विषय में कुछ कहने की बात होती है, वहीं इस मुहावरे का वाक्यम प्रयोग किया जाता है। सूरज को दीपक दिखाना मुहावरे का वाक्यम प्रयोग। पहला वाक्य प्रयोग, तुम उसके बारे में ऐसा कैसे बोल सकते हो, उसके जैसे व्यक्ति के बारे में यह सब कहना सूरज को दीपक दिखाना होगा। दूसरा वाक्य प्रयोग, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बारे में कुछ कहना सूरज को दीपक दिखाने के समान है। तीसरा वाक्य प्रयोग, श्री कृष्ण जी का परिचय देना सूरज को दीपक दिखाना होगा। चौथा वाक्य प्रयोग, आप तो मेरे बारे में यह कहकर सूरज को दीपक दिखा रहे हो। पांचवा वाक्य प्रयोग, राम भक्त हनुमान के गुणों के बारे में कुछ कहना सूरज को दीपक दिखाना है। छठा वाक्य प्रयोग, हमारे लिए तो हमारे सेठ के बारे में कुछ कहना सूरज को दीपक दिखाना है। सातवां वाक्य प्रयोग, रामावतार के बारे में अगर हम आपको बताएंगे तो लोग इसे सूरज को दीपक दिखाना कहेंगे।
आठवां वाक्य प्रयोग, देश को आज़ाद कराने में अपना बलिदान देने वाले लोगों के बारे में कुछ बताना सूरज को दीपक दिखाना कहा जाता है। दोस्तों, इस तरह से सूरज को दीपक दिखाना मुहावरे का वाक्य प्रयोग किया जाता है। अगर आप इस मुहावरे के बारे में किसी प्रकार का प्रश्न पूछना चाहते हैं तो आप अपना प्रश्न कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप विभिन्न तरह के मुहावरों के बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि अगले विभिन्न तरह के वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंच सके और आप अनेक तरह के मुहावरों के बारे में ज्ञान हासिल कर सकें। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।